हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी के इस वीडियो में आज की वीडियो में हम और गेट एड एड का कंसेप्ट देखेंगे यहाँ पे दो सरकुट ले हुए हैं एक सरकुट यह है एड गेट का सरकुट है और दूसरा circuit और gate का circuit है दो diode हैं एक diode for input 1 के लिए दूसरा diode input 2 के लिए यहाँ पर जो input देना रहेगा end gate में वो diode के cathode terminal से देंगे यह cathode terminal है और यह secondary input जो देंगे वो भी cathode terminal पर देंगे दूसरा diode के जो कि यह cathode terminal यहाँ पर डायोड के एनोड टर्मिनल को common करके एक resistance के थ्रू बैटरी से connect किया हुआ है end gate में output high कब होगा याने output आपका 1 कब होगा जब दोनो input 1 होगे means दोनो input 10 volt होगा यहाँ पर input जो दिया जाएगा 10 volt दिया जाएगा का output 1 होगा otherwise एक भी input 0 होने पर output 0 हो जाएगा तो यहाँ पर हम इसका table बनाते हैं यहाँ पर 10 volt को हम 1 मानते हैं logic में और 0 को 0 तो जब दोनो input 0 होगे एक इन्पुट 0 इन्पुट 0 output 0 हो जाएगा क्यों क्योंकि यहाँ पर जब हम input 0 apply करेंगे यहाँ पर input 0 apply करेंगे तो यह दोनो डायोड conduct कर जाएगे क्योंकि इनको 0 means यहाँ पर आपने ground path connect कर दिया तो यह जो 10 volt है current कुछ इस तरीके से जाएगा और यहाँ पर output आपका क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो इस condition में जब दोनो input 0 हो तो output 0 होगा जब एक input 0 और एक input 1 होगा 0, 1 तो output 0 होगा यहाँ same condition होगी यह diode conduct नहीं करेगा यह diode आफ कंडिशन में हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर तो 10 volt दिया यहाँ पर भी 10 volt है तो दोनों का voltage difference 0 होगा तो यह diode आफ कंडिशन में होगा बट जब यहाँ पर 0 होगा और ground connect हो जाएगा means यह conduct कर जाएगा यह diode 1 कंडिशन में हो जाएगा तो current इस तरीके से flow करेगा तो जो यहाँ पर भी output जो होगा वो 0 volt होगा इसी तरीके से similar जब यह वाला input आपका E1 1 होगा और E2 0 होगा तो output 0 होगा और जब दोनों input आप 1 होगे तब output 1 होगा कैसे 10 volt आपने यहाँ पर दिया 10 volt यहाँ पर दिया दोनों डायोड यहाँ पर आफ कंडिशन में हो जाएगे दोनों डायोड आफ कंडिशन में होने की वज़े से जो current का flow होगा वो इस तरीके से होगा पर भी 0 हो जाएगा आपका 10 volt तो देखिए यहाँ पर जब दोनों इनपुट 1 होगा तो आउटपुट 1 हो जाएगा दोस्तों end gate की जो कंडिशन होगी an end gate is a voltage level will be a 1 when both the input is 1 जी दोनों इनपुट 1 होगे जब आउटपुट का आउटपुट लेवल 1 होगा the output is a 0 either और both inputs are 0 तो जब दोनों input 0 या एक input 0 होगा end gate में तो output 0 होगा यहाँ पर इस example से हम समझेंगे की voltage level क्या होगा जब एक diode कंडिक्ट करेगा और एक diode नहीं करेगा और यहाँ पर id current क्या रहेगा v out क्या हो रहेगा D1 diode के यह D1 diode है यह D2 diode है D1 diode के across voltage difference 0 होने के कारेण यह diode off रहेगा और यहाँ पर voltage difference अलग है 10V है तो इधर पर diode हो जाएगा on तो on हो जाएगा तो यह diode इस तरीके से network से connect हो जाएगा मतलब 0V हो जाएगा तो जो डायोड करेंट होगा इस direction में जाएगा id 2 यहाँ पर डायोड का forward voltage हो जाएगा 0.7V जो कि minus plus है तो यहाँ पर भी out भी output हो जाएगा 0.7V is equal to diode forward voltage तो id current रहेगा not E2 यह voltage minus output voltage तो 10 minus 0.7 अपन आर है आपका 1 kilo ohm तो 9.3 milli ampere id 2 current find हो गया मेंज डायोड से flow करने वाला current id 2 है थैंक यू फ्रेंड्स पॉर वाचिंग दी वीडियो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और सेर करना ना बूएगा